हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने channel A to Z trip पे। और rameshwaram में रामनाथ स्वामी का दर्शन करने के बाद आ, अब हम लोग निकले हुए हैं rameshwaram का जो लोकल साइट सीन होता है वो देखने के लिए। मैं हूं अभी विभीषण मंदिर के पास और विभीषण मंदिर ये जो ये कि ये विभीषण जी का मंदिर है और वहीं पे मैं हूं। और मैं जा रहा हूं धनुषकोटी की तरफ। और यहाँ घूमने के लिए आपको rameshwaram से ऑटो वगैरह मिल जाएगा। मैंने ऑटो ही बुक कर लिया था और दो तीन घंटे लगेंगे जो आपको पूरे लोकल साइट सीन वगैरह घुमा देंगे। तो उसमें सबसे पहले विभीषण जी का मंदिर हो गया, धनुषकोटी हो गया, अब्दुल कलाम जी का घर हो गया और ऐसे चार पांच मंदिर हैं वो घुमा के फिर आपको वापस वहीं पे छोड़ देगा। तो हम लोग भी कर लिया है और यहाँ पे आ गए हैं घूमने के लिए। और इसके बाद हम लोग जा रहे हैं धनुषकोटी की तरफ। धनुषकोटी वगैरह लाइट हाउस वगैरह देखने के बाद फिर से हम लोग वापस आएंगे rameshwaram की तरफ। तो ऐसा कुछ चल रहा है। तो चलिए जैसा भी आगे मैं चलता हूँ तो आपको दिखाता हूँ कि और क्या क्या मैं जा रहा हूँ, क्या क्या एक्सप्लोर कर रहा हूँ।
तो चलिए हम लोग दर्शन करके आते हैं, तब तक आप एंजॉय करिए। और मंदिर के अंदर तो ऐसे कैमरा वगैरह अलाउ तो नहीं रहता है, तो चलिए आप लोग एंजॉय करिए, तब तक हम लोग दर्शन करके आते हैं, फिर आपसे बात करते हैं।
ये वो मंदिर है विभीषण जी का। मंदिर का स्टोरी ये है कि जब श्री रामचंद्र जी ने आ, लंका पे विजय प्राप्त कर ली थी और रावण को मार दिया था, तो फिर लंका पे राज करने के लिए विभीषण जी का यहीं पे राज्याभिषेक किया था। और राज्याभिषेक करने के बाद वो वापस अयोध्या चले गए थे और विभीषण जी यहाँ से फिर लंका चले गए थे। तो कुछ ऐसा यहाँ का स्टोरी है। और इधर से मंदिर जाने का रास्ता है। क्या किसका? अरे वहाँ पे क्या होगा?
ऊपर खींचना चाहना चाहिए था ना आपको, उधर में पूरा सीन आ रहा है।
हाँ सीन तो जहाँ चलना है चलो, सीन सीने ना है, बंद होगा। मम्मी चलो जाए, चला जाए, बंद होने का भी तो टाइम हो रहा है।
क्या बना हुआ था?
और आपको अपडेट कर दे कि जो मतलब कि हर रूट है वो पाँच साढ़े पाँच बजे इवनिंग तक बंद कर दिया जाता है। तो जितना जल्दी हो सके आप लोग आ सकते हैं, मतलब पाँच बजे से पहले।
तो फाइनली यहाँ पे दर्शन करने के बाद हम लोग सीधे अब चल दिए हैं Dhanushkodi की तरफ, जहाँ से आप श्रीलंका देख सकते हैं। और मौसम साफ रहा तो दिखाई देगा, नहीं तो ऐसे नॉर्मली नहीं दिखाई देता है। और वहाँ पे दो हाँ समंदर का संगम है, एक बंगाल की खाड़ी और एक हिंद महासागर I think. तो चलिए, रास्ते में ही लाइट हाउस भी दिखेगा, काफ़ी सुंदर सा, और आप उसे इंडिया का लास्ट लैंड भी बोल सकते हैं, यानी कि आखिरी पॉइंट जहाँ पे लैंड ख़त्म हो जाता है और फिर समंदर स्टार्ट होता है। तो चलिए एंजॉय करिए काफ़ी खूबसूरत से प्लेस Dhanushkodi को।
तो फाइनली पहुँचा है हम लोग इंडिया लास्ट पॉइंट पे, यानी धनुषकोडी। और ये यहाँ का सिंबॉलिक है कि आप इंडिया के लास्ट पॉइंट पे हैं। और इसके बाद इधर सीधा श्रीलंका, यहाँ से अठारह किलोमीटर श्रीलंका है। और मौसम साफ रहता तो शायद कोई पॉइंट दिखता भी। और बस तो बस आ गए और एंजॉय करते हैं। और एक बात कि यहाँ पे जो है वो दो समुंदर का संगम है, एक इस साइड में हिंद महासागर और इस साइड में जो है वो बंगाल की खाड़ी। तो काफ़ी अमेजिंग प्लेस है मतलब। चलिए मैं भी इंजॉय करता हूँ और आप भी इंजॉय करिए। देखो पाँच बजे पॉइंट बंद हो गया, वहाँ तक चलते हैं हम लोग।
वहाँ पे चलते हैं।
हाँ ऐसे ऐसे वहाँ पे।
बंद हो गया अब।
हाँ
अब देखिए लहर बढ़ गया है।
हम्म।
तो फाइनली इस अमेजिंग प्लेस यानी कि धनुषकोडी को घूमने के बाद अब हम लोग वापस जा रहे हैं rameshwaram की तरफ। धनुषकोडी जाने और आने का जो रास्ता है वो काफ़ी अमेजिंग लगता है, काफ़ी अच्छा लगता है, क्योंकि दोनों तरफ समंदर और एक पतला सा स्ट्रेच और रास्ता जो आपको स्ट्रीट एकदम चले जाता है, काफ़ी अच्छा लगता है। तो उसी को देखते हुए हम लोग आगे जा रहे हैं। तो फाइनली यहाँ पे आने के बाद हम लोग अब्दुल कलाम हाउस यानी अब्दुल कलाम जी का घर घुमा गया। अंदर कैमरा तो अलाउ नहीं था, लेकिन मैं आपको बता दूं कि एक फ्लोर पे उनका जो कार है वो दिखलाया गया है और एक फ्लोर पे थोड़ा मॉल टाइप का बनाया गया है जहाँ पे आप कुछ खरीदारी भी कर सकते हैं। तो सब कुछ यहाँ पे घूमने के बाद सीधा हम लोग होटल चले गए और खाना वाना खाया गया और सीधा मैं रूम में गया, अब सो गया, क्योंकि कल जो कुछ भी बचा हुआ है थोड़ा बहुत और वो हम लोग कल घूमेंगे। और कल हम लोगों की शाम की ट्रेन है यहाँ से निकलने की।
The next day.
Hello friends, good morning, good morning from Rameshwaram. और आज हम लोग का rameshwaram में तीसरा दिन है और आज हम लोगों की ट्रेन भी है शाम में, जो कि मंडपम रेलवे स्टेशन से है। तो आज जो हम लोग हैं वो चेकआउट कर दिए हैं होटल को और थोड़ा बहुत कुछ घूमने को रह गया था वो हम लोग जा रहे हैं और ऑटो बुक कर लिया है जो हम लोग को घुमाते हुए लास्ट में स्टेशन छोड़ देगा। तो जो आज का प्रोग्राम है कुछ ऐसा है, हम लोग चलेंगे यहाँ से सबसे पहले पंचमुखी मंदिर और उसके बाद फिर वहीं पे नटराज मंदिर भी है घूमने के लिए, और फिर श्री कृष्ण प्रणामी मंदिर काफ़ी खूबसूरत सा मंदिर है वो घुमा जाएगा, और फिर pamban bridge होते हुए हम लोग मंडपम चला जाएगा। तो आज का कुछ ऐसा शेड्यूल है। और अभी हम लोग होटल से चेकआउट कर चुके हैं और ऑटो में बैठ गए हैं और ऑटो में बैठकर हम लोग चल दिए हैं। काफ़ी खूबसूरत जगह है rameshwaram. अगर आप आते हैं यहाँ पे तो ज़रूर इन सभी जगहों को एक्सप्लोर करिए, काफ़ी अच्छा लगता है लोकल घूमने में और लोकल फूड वगैरह खाने में भी काफ़ी अच्छा लगता है। तो हम लोग चल दिए हैं और अभी आ गए हैं सबसे पहले Panchmukhi हनुमान मंदिर। काफ़ी खूबसूरत और काफ़ी भव्य हनुमान जी का यहाँ पे आपको हाँ मूर्ति मिलेगा, जिसका दर्शन करिए। और फिर अंदर आश्रम है और आश्रम में ही आपको आ, राम सेतु आ, ब्रिज का जो आपको आ, पत्थर है, जो पानी में तैरता हुआ पत्थर आपको वहीं पे रखा हुआ है। आश्रम के अंदर आप जाइएगा, पूरा आश्रम घूमिए और वहाँ पे आप देख सकते हैं आप कुछ पत्थर तैरते हुए भी आपको दिखाई देंगे और कुछ पत्थर ऐसे भी रखे हुए हैं जिसे आप छू के महसूस कर सकते हैं, श्री रामचंद्र जी का आशीर्वाद ले सकते हैं। और फिर इसके बाद हम लोगों को यहीं पे थोड़ा बारिश होने लगा और फिर आ, आ, सामने ही नटराज जी का मंदिर था तो हम लोग उसमें चले गए और बारिश ख़त्म होने का वेट करने लगे। और काफ़ी खूबसूरत नटराज जी का यहाँ पे मूर्ति था, हम लोग देख के काफ़ी हम मन एकदम प्रसन्न हो गया। और फिर थोड़ी देर बाद बारिश ख़त्म हुई और बगल में ही थोड़ा दूर और पैदल चलने पे ही पहुँच गए हम लोग श्री कृष्ण प्रणामी मंदिर। आ, वो भी मंदिर काफ़ी खूबसूरत मंदिर है और अंदर ढेर सारी झांकियाँ बनी हुई है। आ, इंटर करते ही सबसे पहले आपको गेट पे ही झांकी दिख जाएगी, काफ़ी खूबसूरत सा, जैसा आप देख पा रहे होंगे। और अंदर आपको जो आ, श्री कृष्ण का झांकी है उसके लिए टिकट कटाना पड़ता है और इसमें दस रुपये का टिकट है। आप दस रुपये एक पर्सन का टिकट ले सकते हैं और अंदर जाके आपको ढेर सारे खूबसूरत खूबसूरत आपको झांकियाँ देखने को मिलेगी, मूर्ति बनाया हुआ, मतलब अच्छा खासा आ, राम श्री रामचंद्र जी का और श्री कृष्ण जी का सब कुछ बनाया हुआ है। तो हम लोग सब लोग टिकट लेके अंदर चले गए और काफ़ी अच्छा लगा घूम के। और फिर वापस आने के बाद हम लोग फिर से ऑटो में बैठ गए और ऑटो में बैठने के बाद फिर हम लोग pamban bridge देखा गया। pamban bridge पार करने के बाद हम लोग मंडपम चला गया। तो कुछ ऐसा शेड्यूल रहा। और अगर आप rameshwaram आते हैं तो सबसे पहले आप, मैं आपको एक बार पूरा हाँ डिस्कशन कर देता हूँ कि आप rameshwaram आके कैसे घूम सकते हैं। अगर आप नाइट में आते हैं rameshwaram तो आप आराम से नाइट में आ, रेस्ट करिए अपने होटल में जहाँ भी आप बुकिंग किए हों, या फिर अगर बुकिंग भी नहीं किए हैं तो आप आराम से मंदिर के पास आ सकते हैं। और मंदिर के पास ढेर सारे होटल हैं, बड़े छोटे, आप जैसा चाहें वैसा होटल मिल सकता है, इजीली मिल जाता है, कोई एडवांस बुकिंग कराने की ज़रूरत नहीं होती है। और वहाँ पे आप सुबह सुबह उठिए और सुबह एकदम अर्ली मॉर्निंग जितना हो सके आप जा सकते हैं। सबसे पहले Agnitheertham, Agnitheertham में स्नान करिए और फिर उसी भींगे कपड़े में आप सीधे मंदिर में इंटर कर जाइए और मंदिर में आपको बाईस तीर्थ का जो कुंड है वहाँ पे स्नान करिए और फिर कपड़े वगैरह चेंज करने के बाद आप सीधा दर्शन करिए। और दर्शन करने के बाद बाहर निकलिए। बाहर निकलने के बाद आप थोड़ा बहुत थक गए होंगे तो खाना वाना खाइए, थोड़ा बहुत मंदिर को घूमिए, बाहर से देखिए इधर उधर, और फिर आप वहीं से आप चाहे तो आ, ऑटो ले सकते हैं जो आपको पूरा rameshwaram दर्शन करा देगा। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप वहाँ से ऑटो करिए। ऑटो का फेयर अप्रॉक्स हज़ार से बारह सौ रुपये लेता है और आपको पूरा rameshwaram घुमा देगा। आप थोड़ा बहुत बार्गेनिंग कर सकते हैं तो कर लीजिए, सौ दो सौ कम भी हो सकते हैं। और उसके बाद आप आराम से सब कुछ घूमने के बाद आप चले जाइए धनुषकोटी। धनुषकोटी घूमने के बाद रिटर्न में आइए, अब्दुल कलाम जी का घर देखिए, Panchmukhi हनुमान मंदिर देखिए, श्री तीर्थ प्रणामी मंदिर देखिए, नटराज जी का मंदिर देखिए। रास्ते में आपको विभीषण जी का भी मंदिर आपको देखने को मिल जाएगा। इतने सारे मंदिर घूमते घूमते आपको शाम हो जाएगा और शाम को वापस आप अपने होटल में आके रेस्ट करिए, या फिर अगर आपकी ट्रेन भी है तो आप अपना जाके रात में ट्रेन भी पकड़ सकते हैं। और हम लोग ने आ, हमारे हम लोग के पास तो काफ़ी टाइम था तो हम लोग आ, एक दिन और आराम से घूमे। और आज जो है हम लोग जो कुछ बच गया था लोकल में वो सब घूमते हुए हम लोग जा रहे हैं मंडपम स्टेशन। हम लोग की जो ट्रेन है यहाँ से हम लोग को जाना है कन्याकुमारी, और कन्याकुमारी में हम लोग को दर्शन करना है कन्याकुमारी जी का, और वहाँ पे स्वामी विवेकानंद जी का जो मेमोरियल है वो देखना है। तो हम लोग अभी तो जा रहे हैं कन्याकुमारी, सीधे आ गए मंडपम स्टेशन। स्टेशन से हम लोगों को सीधा कन्याकुमारी के लिए ट्रेन है और हम लोग अब ट्रेन पकड़ के चला जाएगा कन्याकुमारी। तो चलिए इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं और अब आपसे मिलते हैं सीधे कन्याकुमारी में।